हेलो स्टूडेंट, आज हम इस वीडियो में जब शेयर्स को प्रीमियम पे इशू किया गया हो और प्रो रेटा बेसिस पे अलॉटमेंट हो रहा हो, ऐसी केस में अगर शेयर होल्डर्स डिफ़ॉल्ट कर जाते हैं और उनके शेयर्स को फॉरफिट किया जा रहा हो तो किस तरीके से पूरे क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं वो यहाँ पे डिस्कस करेंगे। तो यहाँ पे हम एक न्यूमेरिकल लेंगे और उसके बेसिस पे हम सारी एंट्रीज को कंप्लीट करेंगे। तो लास्ट वीडियो में आपने देखा होगा तो वहाँ पे हमने एक स्पेसिफिक इसी पार्ट पे एक न्यूमेरिकल लिया था जहाँ पे सिर्फ इसकी एंट्री कैसे पास होती है वो डिस्कस किया था, ठीक। और क्या चीज़ होता है, प्रोराटा कैसे होता है, कैसे फॉरफिट किया जाता है, वो सारी बातें हमने वीडियोज़ में डिस्कस कर रखी है। तो यहाँ पे हम एक न्यूमेरिकल लेंगे, ठीक। अच्छा, आपको पता है जैसे हमने लास्ट वीडियो में डिस्कस किया है कि जब भी ऐसा होता है तो हमें प्रोरेटा रेशियो का फॉर्मूला लगाना पड़ता है, ठीक। अब प्रोरेटा रेशियो का जो फॉर्मूला होता है वो ये चीज़ें हमने लास्ट वीडियो में डिस्कस की हुई है, पर यहाँ पे हम एक मेमोरी पर्पज से दे दे रहे हैं कि कैसे निकालते हैं कि कितने शेयर्स के लिए अप्लाई किया गया, ठीक है, और आपने कंपनी ने कितने शेयर्स को अलॉट किया, वो उसके बेसिस पे हमारा प्रोरेटा रेशियो निकल आता है, ठीक। और अगर हमें ये पता करना हो कि जो डिफ़ॉल्ट शेयर होल्डर है उन्होंने कितने शेयर्स के लिए अप्लाई किया था, है ना, तो ऐसी सिचुएशन में हम क्या करते हैं, यही प्रोरेटा रेशियो को मल्टीप्लाई कर देते हैं उनको जितने शेयर्स अलॉट किए गए हों उससे, ठीक। और अगर हमें ये पता करना हो कि डिफ़ॉल्ट शेयर होल्डर्स को कितने शेयर्स अलॉट किए गए, अप्लाई कितने शेयर से उन्होंने किया था वो तो क्वेश्चन में गिवन है, पर अलॉट कितने शेयर किए गए ये अगर पता करना हो तो हम क्या कर देंगे, जस्ट रिवर्स कर देंगे इस फॉर्मूले को। तो यहाँ पे क्या करेंगे, total number of shares allotted under pro rata category divided by total number of share applied, allotted divide by applied कर देंगे और मल्टीप्लाई बाई जितने भी शेयर्स उन्होंने अप्लाई कर रखे डिफॉल्ट शेयर होल्डर ने। तो इस हिसाब से हमें डिफॉल्ट शेयर होल्डर का अलॉटेड शेयर्स मिल जाता है। तो ये रेशियोज इंपॉर्टेंट होते हैं जब जब कभी भी डिफ़ॉल्ट का केस आ रहा हो, फॉरफिट हो रहा हो, प्रो रेटा अलॉटमेंट हो रहा हो, तो वहाँ पे हमें ये पता होना चाहिए। अच्छा, प्रोरेटा का कॉन्सेप्ट याद रखिएगा कि प्रोरेटा के केस में यही चीज़ होना है आपका कि जितने शेयर्स कंपनी ने इशू किए थे उससे ज़्यादा के एप्लीकेशन आ गए, और जब उससे ज़्यादा एप्लीकेशन आ जाते हैं तो कंपनी दो तरीके से काम करती है, एक तो कुछ रिजेक्ट कर देती है और एक क्या करती है कि कुछ पे प्रोरेटा अलॉटमेंट करा देती है। प्रोरेटा अलॉटमेंट का मतलब ये हो गया कि जितने शेयर्स के लिए आपने अप्लाई किया था उससे कम शेयर्स आपको अलॉट होंगे, तो नंबर ऑफ जो एप्लीकेंट्स हैं उनको ज़्यादा शेयर्स अलॉट, मतलब नंबर ऑफ एप्लीकेंट्स बढ़ जाते हैं, ठीक है। इशू शेयर्स जितने उतने ही रहेंगे, नंबर ऑफ एप्लीकेंट बढ़ जाएंगे। क्यों? क्योंकि जैसे आपको आपने छः मांगे थे तो आपको चार देंगे, तो आपसे दो बचा लिए, दो किसी और को अलॉट कर देंगे। तो इस तरह से प्रोरेटा अलॉटमेंट में बस यही होता है कि जितने शेयर्स के लिए आप अप्लाई करेंगे उससे कम शेयर्स आपको अलॉट होते हैं, तो रिमेनिंग शेयर्स कहीं और किसी और को अलॉट कर दिए जाते हैं। Is it clear? तो ये चीज़ याद रखिएगा। चलिए अब हम क्या करते हैं, अब एक न्यूमेरिकल लेते हैं। क्वेश्चन क्या है हमारा, X Limited issued for public subscription 40,000 equity shares of rupees 10 each at premium of rupees 2 per share payable as under.
ठीक है, यहाँ पे क्वेश्चन में ध्यान समझिएगा, जो एक्स लिमिटेड है उन्होंने चालीस हज़ार इक्विटी शेयर्स को इशू किया। ठीक है, कितने थे? फोर्टी थाउजेंड थे। कितने रुपए वाले थे? दस रुपए के थे। फेस वैल्यू टेन रुपीज़ की थी। और इशू प्राइस क्या है? Premium पे इशू हो रहा है, मतलब ten plus two, twelve rupees पे इशू हो रहा है। तो इशू प्राइस हो गई twelve rupees, face value ten rupees हो गई। ठीक है, अब पेबल एज अंडर में देखते हैं क्या क्या है। एप्लीकेशन पे चार रुपये उन्हें देने थे, four rupees per share, allotment पे five rupees per share and call पे थ्री रुपीज़। पर जो अलॉटमेंट पे फाइव रुपीज़ है उसमें Premium का अमाउंट इंक्लूड है, मतलब दो रुपये Premium के, तीन रुपये अलॉटमेंट के। क्लियर है? तो इसका मगर अगर देखा जाए कि कितना कॉल्ड किया गया, कॉल्ड अप वैल्यू कितनी, क्योंकि आपको याद है कि फॉरफिट, जब हम शेयर्स को फॉरफिट करते हैं और उसकी एंट्री पास करते हैं तो हमें तीन चीज़ पता हो, होनी चाहिए। अमाउंट मांगा कितना गया, अमाउंट रिसीव कितना हुआ था इनसे और अमाउंट ड्यू कितना है। तो मांगा कितना गया मतलब कॉल्ड अप वैल्यू जो हम कहते हैं वो पता होनी चाहिए। तो देखिए फोर एप्लीकेशन का, अलॉटमेंट का मतलब तीन रुपया और कॉल का तीन रुपया, तो कितने हो गए? टेन रुपीज़। टेन रुपीज़ पूरे के पूरे कॉल कर लिए, फेस वैल्यू पूरी की पूरी कॉल कर ली गई है। दस रुपये के शेयर थे, दस रुपये पूरे मांग लिए गए हैं। चूँकि Premium पे इशू किया गया तो Premium का भी पैसा मांगा गया है, पर एक्चुअली देखा जाए तो कॉल्ड वैल्यू कितनी है? टेन रुपीज़। जितने जितने उसकी फेस वैल्यू थी पूरा का पूरा पैसा मांग लिया गया। ये नहीं कि आठ ही रुपये मांगे गए हों, Premium पे मांग इशू किया गया, Premium के पैसे मांग लिए गए, लेकिन सिर्फ आठ ही रुपये कॉल किया गया, ऐसा नहीं है, पूरे कॉल्ड अप वैल्यू है। ठीक है, टेन रुपीज़ पूरा का पूरा सेम कॉल किया गया है। अब आगे क्वेश्चन पढ़ते हैं। Application were received for sixty thousand shares. ठीक, चालीस हज़ार इशू आई थी जबकि साठ हज़ार का एप्लीकेशन रिसीव हो गया। Allotment was made pro rata to the applicants for forty eight thousand shares. ठीक, अलॉटमेंट क्या किया गया? फोर्टी एट थाउजेंड शेयर्स के लिए, मतलब एप्लीकेंट्स को फोर्टी एट थाउजेंड शेयर्स को अलॉट करने की बात कही गई। साठ हज़ार शेयर्स का साठ हज़ार शेयर्स के लिए एप्लीकेशन आई थी जिसमें से फोर्टी एट थाउजेंड अलॉट करने की बात की गई एप्लीकेंट्स को। रिमेनिंग एप्लीकेशंस को रिजेक्ट करने की बात कही गई। Money over paid on application was applied towards sum due on allotment. और जिन शेयर होल्डर्स को भाई pro-rata allotment हो रहा तो मतलब आपने जितने शेयर्स के लिए अप्लाई किया होगा एप्लीकेशन मनी उसके साथ भेजी होगी। अब अगर आपको कम नंबर ऑफ शेयर अलॉट किए जा रहे हैं तो रिमेनिंग पैसा आपका बचेगा। तो वही कह रहा है जो रिमेनिंग पैसा बचेगा एप्लीकेशन में जो ओवर पेड कर दिया गया उसको हम कहाँ एडजस्ट करेंगे? अलॉटमेंट के साथ एडजस्ट कर देंगे। क्लियर है? अब आगे क्वेश्चन में क्या कह रहा है, Shri Chitnis to whom sixteen hundred shares were allotted. देखिए यहाँ पे अप्लाई कितने शेयर्स का किया था ये नहीं पता, पर उनको शेयर्स कितना अलॉट हुआ pro-rata बेसिस पे, सिक्सटीन हंड्रेड शेयर्स उनको अलॉट हो गए। वो अलॉटमेंट की मनी देने में फेल हो गए। अब याद रखिएगा कि अलॉटमेंट की मनी देने में फेल हुए हैं, इसका मतलब उन्होंने Premium का अमाउंट नहीं दिया है। ठीक है, और आपको पता होगा कि जब भी Premium पे इशू हुआ हो और फॉरफिट होता है तो उस केस में हमें ध्यान रखना होता है कि Premium का अमाउंट रिसीव हो गया कि नहीं हुआ।
अगर रिसीव हो गया तो भूल जाइए कि आपने प्रीमियम मांगा था। ऐसा ट्रीटमेंट होगा कि जैसे प्रीमियम पे इशू हुआ ही नहीं था, प्रीमियम जैसी कोई चीज़ ही नहीं है, तो प्रीमियम का कहीं ट्रीटमेंट नहीं होगा। अगर प्रीमियम रिसीव हो गई कंपनी को तो कंपनी बिल्कुल भूल जाती है, वो ऐसा ट्रीटमेंट करती है कि जैसे प्रीमियम पे इशू ही नहीं हुआ था। तो जैसा नॉर्मल ट्रीटमेंट होता है वैसा होता, प्रीमियम के अमाउंट का कहीं कुछ काम नहीं होगा। लेकिन अगर वो प्रीमियम उनको रिसीव नहीं हुआ तो हर जगह उनको प्रीमियम दिखेगा। एप्लीकेशन का जब करेंगे तो एप्लीकेशन अमाउंट के साथ भी प्रीमियम का अमाउंट रखेंगे, सिक्योरिटी प्रीमियम रिजर्व को भी डेबिट कर देंगे, तो वहाँ पर वो सिचुएशन हो जाती है। तो याद रखिएगा प्रीमियम रिसीव हुआ कि नहीं हुआ। तो चिटनिस के केस में उनको प्रीमियम रिसीव नहीं हुआ है, ठीक है, सिर्फ एप्लीकेशन मनी रिसीव हुई है। अब यहाँ पे याद रखिएगा pro rata allotment है, एप्लीकेशन मनी रिसीव हुई है, इसका मतलब 1600 शेयर की एप्लीकेशन मनी नहीं आई होगी, इससे ज़्यादा की एप्लीकेशन मनी रिसीव हुई होगी, क्योंकि इन्होंने अप्लाई ज़्यादा शेयर किए रहे होंगे, अलॉट सिर्फ 1600 हुए हैं, तो एप्लीकेशन मनी भी इनको ज़्यादा हुई होगी। जब ज़्यादा आई होगी तो कुछ तो पैसा अलॉटमेंट में से रिकवर कर लिया गया होगा, है ना, बाकी रिमेनिंग अमाउंट ड्यू होगा अलॉटमेंट का, तो अलॉटमेंट का पैसा इन्होंने नहीं दिया, ठीक है। इतनी सी बात पे इतना आपको कॉन्सेप्ट याद करते हुए इस चीज़ को रियलाइज़ कर लेना कि अच्छा यहाँ पे क्या मतलब निकल रहा है इस चीज़ का, कि हमें इसे कैलकुलेट करना पड़ेगा कि इन्होंने कितने शेयर्स के लिए अप्लाई किया था। जब हमें पता चल जाएगा कि इन्होंने इतने शेयर्स के लिए अप्लाई किया था, तब हम निकाल लेंगे कि कितना एप्लीकेशन मनी इन्होंने भेजा रहा होगा। फिर इसमें से इतना तो एप्लीकेशन का पैसा हो गया, बाकी पैसा हमें एडजस्ट करना था अलॉटमेंट के साथ, तो अलॉटमेंट का कुछ एडजस्ट करके बाकी हमको ड्यू करेंगे। क्लियर है? नेक्स्ट देखते हैं, श्री जगदले के लिए क्या रहे हैं कि उन्होंने 2000 शेयर रखे थे, उनको 2000 शेयर अलॉट किया गया था, जो कि कॉल मनी नहीं दिए हैं। अब यहाँ पे देखिए जगदले जो हैं इन्होंने एप्लीकेशन दे दिया, अलॉटमेंट दे दिया, मतलब प्रीमियम का अमाउंट कंपनी को रिसीव हो गया। क्या रिसीव नहीं हुआ? कॉल, और कॉल रिसीव नहीं हुआ तो उन्होंने शेयर्स फॉरफिट कर लिए। तो जब यहाँ पे देखिए दोनों केस आ गया, चिटनिस को प्रीमियम रिसीव नहीं हुआ चिटनिस के केस में कंपनी को, और जगदले के केस में प्रीमियम रिसीव हो चुका है, ठीक। जब प्रीमियम रिसीव हो चुका है तो जगदले के केस में कंपनी बिल्कुल प्रीमियम का कहीं ट्रीटमेंट ही नहीं करने वाली, वो भूल जाएगी कि प्रीमियम भी कुछ चीज़ थी, पर चिटनिस के केस में वो उनको हर जगह प्रीमियम दिखेगा, ठीक है। तो अभी यहाँ पे वो चीज़ें आ जाएंगी। फिर record journal entries in the books of company to record the above transaction. अब आपको पूरी जनरल एंट्री पास करनी है। तो ये एक फुल फ्लेज क्वेश्चन हो गया। वैसे हमने हर एक पार्ट का forfeiture की क्या एंट्री होती है उसका अलग क्वेश्चन ले लिया था, प्रीमियम पे हो तो क्या अलग क्वेश्चन ले लिया था। तो अभी हम यहाँ पे एक फुल फ्लेज क्वेश्चन ले ले रहे हैं, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमको पता है कि जब शेयर्स को इशू किया जाता है तो हमारे पास क्या आ जाती है, एप्लीकेशन मनी आ जाती है। इस केस में तो एप्लीकेशन मनी ज़्यादा आई होगी, क्यों? क्योंकि एप्लीकेशन वर रिसीव 60,000 शेयर्स, 60,000 शेयर्स के लिए एप्लीकेशन आई होगी, और कितने रुपए से, 4 रुपये से, तो पैसे आ गए। तो हम कैसे करेंगे, in the books of X limited हम अपनी जनरल एंट्री शुरू करेंगे। Bank account debit to equity share application account, ठीक है।
हमें कितना एप्लीकेशन अमाउंट रिसीव हुआ, सिक्स थाउजेंड मल्टीप्लाई बाई फोर कर देंगे, टू लाख फोर्टी थाउजेंड का अमाउंट हमें रिसीव हो गया बैंक में। क्लियर है? अब आपको पता है कि प्रो रेटा अलॉटमेंट हो रहा है, यहाँ पे बिल्कुल दिमाग लगाइएगा, प्रो रेटा अलॉटमेंट हो रहा है। जब प्रो रेटा अलॉटमेंट हो रहा है और उसमें भी कंडीशंस हैं कि कुछ को रिजेक्ट कर दिया गया और सिर्फ फोर्टी एट थाउजेंड को ही अलॉट किया जा रहा है, ठीक है, फोर्टी एट थाउजेंड ही अलॉटमेंट हो रही है। तो आपको अब जब यहाँ तो हो गया रिसीव, अब रिसीव होने के बाद जब ड्यू करेंगे तो उस केस में हम क्या करेंगे, एंट्रीज थोड़ी तीन एक्चुअली कंबाइंड एंट्री पास कर देंगे, पर तीन एंट्रीज हमारे सामने पास होती हैं। एक तो आपको करना होगा कि भाई share application to share capital, ठीक। दूसरा करना होगा आपको रिजेक्ट करने की एंट्री, तो रिजेक्ट करने की एंट्री क्या करेंगे, कुछ शेयर एप्लीकेशन को हमको रिजेक्ट कर देना, तो share application account debit to bank कर देंगे, हम उनके पैसे वापस कर देंगे पूरी तरीके से, तो रिजेक्शन की एंट्री हो जाएगी, ठीक। फिर तीसरी चीज़ क्या करनी होगी, कुछ के एक्सेस पैसे आ गए जिनको अलॉट किया प्रोरेटा पे, कुछ एक्सेस पैसे आ गए, अब उनको आपको एडजस्ट करना होगा अलॉटमेंट में, तो एप्लीकेशन का पैसा कुछ ट्रांसफर करना होगा अलॉटमेंट में, तो share application debit to share allotment करना होगा। तो तीन तरह की एंट्री पास होगी जिसके लिए हम कंबाइंड एंट्री भी कर सकते हैं, that is equity share application account debit कितने से, टू लाख फोर्टी थाउजेंड, क्योंकि एप्लीकेशन में पैसा कितना आ गया है टू लाख फोर्टी थाउजेंड, लेकिन है तो एप्लीकेशन का टू लाख फोर्टी थाउजेंड है नहीं, तो अब उसमें से क्या क्या होगा, इस दो लाख चालीस हज़ार में से हमें कुछ पैसे रिटर्न करने हैं, तो जो हो जाएगा equity share application to bank, देखिए लास्ट में टू बैंक अकाउंट लिखा है, ये पैसे रिटर्न होने वाले पैसे हैं। कुछ शेयर एप्लीकेशन के पैसे अलॉटमेंट में ट्रांसफर होंगे, मतलब कुछ पैसे जो अलॉटमेंट के लिए एडजस्ट करने हैं, तो equity share application account debit to equity share allotment कितने, थर्टी टू थाउजेंड से ये पैसे एक्सेस रिसीव हुए हैं जिनको हमको अलॉट करना है, मतलब एडजस्ट करना है अलॉटमेंट अकाउंट के साथ। एंड नेक्स्ट आएगा इक्विटी शेयर कैपिटल अकाउंट, तो एप्लीकेशन का पैसा एक्चुअली इक्विटी शेयर कैपिटल में कितने से ड्यू होगा, सिर्फ वन सिक्सटी से। क्यों वन सिक्सटी से होगा, अब ये कैलकुलेशन कैसे होगी वो भी हम आपको समझा देते हैं, ठीक है। देखिए यहाँ पे एक एक चीज़ करके हम क्लियर करेंगे। जैसे शेयर इशू कितने का किया गया था, फोर्टी थाउजेंड के, ठीक है, इशू फोर्टी थाउजेंड है, अलॉटमेंट फोर्टी थाउजेंड का ही होना चाहिए, चालीस हज़ार से ही हमेशा ट्रीटमेंट होगा, फोर्टी थाउजेंड ही इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा, ठीक है। अभी बस प्रोरेटा और एप्लीकेशन तक कहानी चलती है, उसके बाद फोर्टी थाउजेंड ही इंपॉर्टेंट है आपके लिए। फिर एप्लीकेशन रिसीव कितनी की हो गई, सिक्सटी थाउजेंड की, पर प्रोरेटा कैटेगरी में कितने शेयर्स की अलॉटमेंट की बात करी गई, फोर्टी एट थाउजेंड की, ठीक। रिजेक्ट कितने हुए, तो अगर रिजेक्शन की बात करें तो सिक्सटी थाउजेंड आए थे, फोर्टी एट को अलॉट किया जा रहा है, तो बाकियों को पैसे रिफंड होंगे, तो ट्वेल्व थाउजेंड पे रिफंड आएगा आपका, क्लियर है। तो sixty thousand minus forty eight thousand is equal to कितना हो जाएगा आपका, ट्वेल्व थाउजेंड। तो ट्वेल्व थाउजेंड शेयर्स को पैसे वापस करने हैं, याद रहेगा, क्योंकि एप्लीकेशन रिजेक्ट कर दी जा रही है, सिर्फ फोर्टी एट की अलॉटमेंट हो रही है, और जबकि उसमें से फोर्टी ही मेन है, है ना, फोर्टी इशू किए गए थे। तो application money refunded for twelve thousand shares कैसे निकालेंगे, twelve thousand multiply by application money four बारह हज़ार वालों को चार रुपये के हिसाब से पैसे उन्होंने भेजे थे, उनको वापस करो तो फोर्टी एट थाउजेंड रिटर्न हो जाएगा, ठीक। उसके अलावा हमारा क्या हो गया, शेयर कैपिटल अकाउंट में हम किससे क्रेडिट करेंगे, तो भाई जितना एप्लीकेशन का पैसा होना चाहिए शेयर कैपिटल में उतना ही क्रेडिट करेंगे। तो चालीस हज़ार के शेयर हैं तो चालीस हज़ार का चार रुपये एप्लीकेशन के हिसाब से ही तो होना चाहिए, तो कैपिटल में कितना जाएगा, वन लाख सिक्सटी थाउजेंड, ठीक। तो वही एंट्री होगी share application account debit to share capital, कितने से होना चाहिए, सिर्फ वन सिक्सटी से होना चाहिए। एप्लीकेशन का पैसा शेयर कैपिटल में कितने से जाएगा, सिर्फ वन सिक्सटी, जितना एप्लीकेशन का पैसा जाना चाहिए, दैट्स इट, ठीक है। अब इसके अलावा pro rata allotment हुआ था तो इसकी वजह से कुछ पैसा एक्सेस आ गया है, एक्सेस पैसा को हमें एडजस्ट करना है अलॉटमेंट में, तो एप्लीकेशन से पैसा ट्रांसफर करना होगा अलॉटमेंट में, तो वो पैसा हमारा कितना आएगा, तो एक्सेस एप्लीकेशन मैंने जो एडजस्ट करनी है, देखिए फोर्टी एट थाउजेंड शेयर्स हो रहे हैं और फोर्टी थाउजेंड थे, तो मतलब आठ हज़ार एक्सेस, आठ हज़ार शेयर्स के लिए एक्सेस पैसा आ चुका है, तो eight thousand multiply four पर शेयर कर दीजिए, thirty two thousand, thirty two thousand आपको एक्सेस रिसीव हुआ है जो आपको एडजस्ट करना है। कहाँ एडजस्ट करेंगे, जिस जिस शेयर होल्डर ने दिया था उसके हिसाब से उसके अलॉटमेंट मनी में एडजस्ट कर दिया जाएगा। क्लियर है कि नहीं? थर्टी टू थाउजेंड एक्सेस आपको रिसीव हुआ है। अब इस चीज़ को आप देखिए कैसे एंट्रीज की समझिए। टोटल आपको सिक्सटी थाउजेंड मल्टीप्लाई फोर हुआ, two lakh forty thousand receive हुआ आपको टोटल पैसा, इतना ही एप्लीकेशन पर रिसीव हुआ। इस एप्लीकेशन में जो पैसा दो लाख चालीस हज़ार रिसीव हुआ उसमें से वन सिक्सटी एक्चुअली एप्लीकेशन जिनको शेयर्स अलॉट हुए, जो जितने शेयर इशू किए थे कंपनी ने, उसके बेसिस पे शेयर कैपिटल अकाउंट में जो जाएगा सिर्फ वन सिक्सटी जाएगा, ठीक। थर्टी टू थाउजेंड आपको एडजस्ट करने हैं, एक्सेस पैसा आ गया है उसको आपको अलॉटमेंट में एडजस्ट करने हैं, और फोर्टी एट थाउजेंड रुपीज़ आपको रिटर्न कर देने हैं। तो दो लाख चालीस हज़ार का पूरा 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 हिसाब मिल गया, ठीक। तो वही चीज़ हमारी एंट्री थी, एंट्री आपको याद रहेगी। एंट्री हमने क्या क-, मतलब, अ, कब की थी, equity share application account debit कर दिया था दो लाख चालीस हज़ार से, टू इक्विटी शेयर कैपिटल कर दिया था, शेयर कैपिटल में जितना चाहिए आना चाहिए वन लाख सिक्सटी थाउजेंड से, to equity share allotment transfer जो करना है अलॉटमेंट में थर्टी टू थाउजेंड, ठीक है, एडजस्ट करने वाला, टू बैंक अकाउंट जो रिटर्न करना है फोर्टी एट थाउजेंड। अलग अलग भी एंट्री पास की जा सकती है, equity share application account debit to equity share capital जहाँ पे वन सिक्सटी वन सिक्सटी हो जाएगा, equity share application account debit to equity share allotment जहाँ पे ट्रांसफर की एंट्री पास करेंगे कितने से, थर्टी टू थाउजेंड से, फिर equity share application account debit to bank account किससे, जो पैसा रिफंड कर रहे हैं एप्लीकेशन से, तो फोर्टी एट थाउजेंड। तो इसी को कंबाइन करके आपकी पूरी एंट्री फ्रेम हो जाती है। Is it clear? ठीक, अब हम नेक्स्ट, नेक्स्ट एंट्री क्या करेंगे, एप्लीकेशन तो हो गया, अब हम ड्यू करेंगे किसको, अलॉटमेंट को। तो अलॉटमेंट को ड्यू करेंगे तो एंट्री क्या होगी, equity share allotment account debit to equity share capital, ठीक है। चूंकि अलॉटमेंट के साथ प्रीमियम भी है तो टू सिक्योरिटी प्रीमियम अकाउंट भी करना पड़ेगा। तो अलॉटमेंट पे हमारा चालीस हज़ार शेयर्स हैं और चालीस हज़ार शेयर्स और फाइव रुपीज़ के पर शेयर हैं, है ना। तो कितना हो गया आपका, टू लाख रुपीज़ हो गया। टू लाख रुपीज़ में से three rupees actually, uh, share capital के नाम के हैं और टू रुपीज़ प्रीमियम के हैं, तो शेयर कैपिटल में सिर्फ शेयर कैपिटल का अमाउंट जाएगा। तो forty thousand multiply by three कर देंगे, वन ट्वेंटी आ जाएगा।
और Pleurota Premium में आपका क्या जाएगा, 40,000 मल्टीप्लाई बाई 2, 80,000। Is it clear? ये तो हो गया हमारा ड्यू की एंट्री कि इतना पैसा हमें आना चाहिए है, ठीक है। अलॉटमेंट के 2 लाख रिसीव करने हैं, शेयर कैपिटल के 120, सिक्योरिटी Premium के 80, इस तरह से हमें पैसे अलॉटमेंट के नाम पे 2 लाख आएँगे। पर याद रखिए अलॉटमेंट के नाम पे 2 लाख आने चाहिए तो बात सही है, लेकिन कुछ पैसा आपको एक्सेस रिसीव हो चुका है ऑलरेडी। कितना पैसा एक्सेस रिसीव हो चुका है आपको? एक्सेस 32,000 रिसीव हो चुका है एप्लीकेशन के टाइम पे ही। उस पैसे को आपको एडजस्ट करना है। तो एक्चुअली क्या 2 लाख रुपीस ड्यू मतलब रिसीव होगा आपको? ड्यू तो आप पूरे से करिए, पर रिसीव क्या एक्चुअली में आपको इतना होगा? नहीं, इससे कम होगा, क्योंकि ऑलरेडी एप्लीकेशन में पैसे रिसीव हो चुके हैं आपको कुछ, तो उतना एडजस्ट कराएँगे। Is it clear? पहली चीज़। दूसरी, चिटनिस एक ऐसे शेयर होल्डर थे जो अलॉटमेंट का पैसा नहीं दिए हैं, तो आपको उनकी भी कैलकुलेशन करनी पड़ेगी। तो पहले हम एंट्री देख लेते हैं, फिर हम उसके अमाउंट की कैलकुलेशन देखेंगे, ठीक है। तो एंट्री हम क्या करेंगे, एंट्री करेंगे कि बैंक अकाउंट डेबिट, ठीक है, कितना पैसा आएगा, जितना पैसा हमें एक्चुअली रिसीव होगा वो लिखेंगे। डिफ़ॉल्ट शेयर होल्डर से पैसा रिसीव नहीं होगा, एप्लीकेशन का पैसा जो एडजस्ट करना वो एडजस्ट कर देंगे, तो एग्जैक्टली हमको कितना पैसा रिसीव हुआ है वो आएगा बैंक अकाउंट डेबिट में। कॉल्स इन एरियर्स, आपको हमने वो लास्ट वीडियोस में बताया हुआ है कि जब अलॉटमेंट, फर्स्ट कॉल, इस तरह कई ड्यूज़ होते हैं अलग अलग शेयर होल्डर के, तो हम सीधा कॉल्स इन एरियर का अकाउंट ओपन कर लेते हैं। इंडिविजुअली लिखने की जगह कि अलॉटमेंट, फिर फर्स्ट कॉल ड्यू, फिर सेकंड कॉल ड्यू, इस तरह से लिखने की जगह सीधा calls in arrear account open कर लेते हैं। तो बकाया कितना है, कॉल्स इन एरियर्स अकाउंट कितना है वो हम यहाँ मेंशन कर देंगे। बकाया किसका होगा, अलॉटमेंट का पैसा किसका बकाया था, चिटनिस का। चिटनिस नहीं अलॉटमेंट पैसा नहीं दिया था, एप्लीकेशन देने के बाद कोई पैसा ही नहीं दिया, तो यहाँ पे कॉल्स इन एरियर्स में किसका जाएगा, चिटनिस के अमाउंट जाएँगे। To equity share allotment account, अब इक्विटी शेयर अलॉटमेंट अकाउंट हम कितने से करेंगे, एक्चुअली जितना पैसा हमें रिसीव होगा, ठीक है, तो 160 हमें रिसीव होना चाहिए था, वो चीज़ हम यहाँ पे करेंगे। अब यहाँ पे हम कैलकुलेशन देख लेते हैं तो हर एक अमाउंट अच्छे से क्लियर हो जाएगा। पहली बात तो कि अलॉटमेंट में एक्चुअली अमाउंट कितना रिसीव होना चाहिए, तो अमाउंट ड्यू कितने का था, अलॉटमेंट में कितना ड्यू होना चाहिए, 40,000 मल्टीप्लाई बाई 5, 2 लाख रुपीज़ ड्यू होने चाहिए थे, क्लियर है। लेकिन आपको एक्सेस एप्लीकेशन के टाइम में पैसा आ गया था, तो आप उसको एडजस्ट करेंगे अलॉटमेंट के साथ। कितना पैसा एक्सेस आ गया था आपको, 32,000। कैसे निकाला था, 48,000 माइनस 40,000 कर दिया था। 48,000 को अलॉट कर रहे थे तो एट, 8,000 के लिए एक्स्ट्रा पैसा मिले थे, तो 8,000 प्लस मल्टीप्लाई बाई एप्लीकेशन का ही तो पैसा आया था, तो 4 रुपीज़ पर शेयर, तो 32,000 आपको एक्स्ट्रा मिल गए थे। तो एक्चुअली अमाउंट अलॉटमेंट पे ड्यू कितने का है, 168 का ही ड्यू है, ठीक है, 2 लाख का ड्यू नहीं है, 168 का एक्चुअल ड्यू है। इसीलिए वहाँ पे अलॉटमेंट का जो हमने क्रेडिट किया है अकाउंट वो 168 से किया है, ठीक। अब बात क्या आती है चिटनिस की कैलकुलेशन की, कि भाई चिटनिस को कितना पैसा ड्यू है, ठीक है। अब उन्होंने अलॉटमेंट का पैसा तो दिया नहीं, तो ड्यू कितना है। अब अगर ये pro rata allotment नहीं होता तो सिंपली भाई 1600 शेयर्स थे और एप्लीकेशन का जो, अ, मतलब अलॉटमेंट का जितना पैसा होता उससे मल्टीप्लाई करके हम इनको कर देते कि भाई इतना पैसे से ये डिफ़ॉल्ट कर गए हैं। लेकिन यहाँ तो pro rata allotment है, इसका मतलब कि इन्हों 1600 तो इनको अलॉट हुए, पर जब इन्होंने एप्लीकेशन का पैसा दिया रहा होगा तो 1600 शेयर का नहीं दिया रहा होगा, इन्होंने इससे ज़्यादा शेयर्स के लिए अप्लाई किया रहा होगा, इनको अलॉट कम हुए हैं, 1600 अलॉट कम हुए हैं।
अप्लाई तो इससे ज़्यादा का शेयर किया रहा होगा, तो एप्लीकेशन मनी भी इससे ज़्यादा की आई रही होगी। तो जब हम इनको ड्यू करने जाएंगे, इनको डिफ़ॉल्ट दिखाएंगे कि इनका अलॉटमेंट का पैसा इतना ड्यू है, तो हमको पहले जो एप्लीकेशन पे एक्सेस पैसा रिसीव हुआ है वो एडजस्ट करना पड़ेगा। इसका मतलब मुझे पता करना है कि चिटनिस ने कितने शेयर्स के लिए अप्लाई किया था। अलॉटेड शेयर्स तो पता है हमें 1600, पर अप्लाई कितने का किया था, क्योंकि अप्लाई वाला अमाउंट पता चलेगा कि अप्लाई कितने का शेयर का किया था, तो ही हम उसका एप्लीकेशन का अमाउंट देख पाएंगे कितना पैसा रिसीव कर लिया था, और फिर एप्लीकेशन से जितना होना चाहिए उतना एक्सेस अमाउंट हम अलॉटमेंट में एडजस्ट करके रिमेनिंग से चिटनिस को ड्यू कर देंगे। क्लियर है? तो अब हम कैसे निकालेंगे, इसके लिए हमें पता है कि पहले हमें प्रोरेटा बेसिस पे जो शेयर्स का रेशियो निकलता है वो पता होना चाहिए। अच्छा, उसका फॉर्मूला भी हमें पता है कि कितने अप्लाई था प्रोरेटा कैटेगरी के लिए और कितना अलॉट हुआ है, ठीक। तो प्रोरेटा कैटेगरी के लिए अप्लाई कितना माना गया था, 48,000 है ना, बाकी तो 12,000 रिटर्न कर दिए गए थे। एप्लीकेशन 60,000 की आई थी, 12 रिटर्न कर दिए गए थे, सिर्फ 48 को प्रोरेटा कैटेगरी के लिए रखा गया था और उसमें से अलॉट कितने किए गए, 40,000 शेयर्स को अलॉट किया गया। मतलब रेशियो क्या बना इनका, सिक्स इस टू फाइव का रेशियो बना। इसका क्या मतलब हुआ, जिन्होंने 6 शेयर्स के लिए अप्लाई किया था उनको सिर्फ 5 शेयर्स अलॉट किए जा रहे हैं। मतलब अगर आपने 6 मांगे थे तो आपको कितने शेयर्स दिए जाएंगे, 5 शेयर दिए जाएंगे, ठीक है। इस तरह से आपको अलॉटमेंट किया गया और इस तरह से आपको पूरे 40,000 शेयर्स अलॉट किए गए। अब चिटनिस को कितने अलॉट किए गए, 1600 शेयर्स, तो इसका मतलब उन्होंने अप्लाई कितने का किया था, तो सेम हो जाएगा, प्रोरेटा रेशियो हम निकालेंगे और उस पर हम अप्लाई वाले अमाउंट से मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमारा आंसर आ जाएगा। क्लियर है? तो फॉर्मूला पहले देख लेते हैं कि applied divide by allotted multiply by number of shares allotted to share default share holder. तो फिर कितना हो गया, सिक्स बाई फाइव, इसका रेशियो तो हमें निकला हुआ है, तो six by five multiply by sixteen hundred. Default share holder को अलॉट कितना किया गया, 1600 शेयर्स। तो निकाल के जब आप कैलकुलेट कर लेंगे तो आंसर आएगा 1920, मतलब 1920 शेयर्स के लिए इन्होंने अप्लाई किया था। इज इट क्लियर? इसको और भी सिंपल तरीके से समझिए, 1920 शेयर्स के लिए इन्होंने अप्लाई किया था। अगर ये आपको अलॉटेड निकालना होता तो कैसे निकालते, 1920 शेयर्स के लिए अप्लाई किया था तो हर शेयर, हर छः के बदले 5 शेयर मिलते, तो 1920 डिवाइड बाई 6 कर देते, मल्टीप्लाई बाई 5। 1920 में से सिर्फ 6, मतलब हर 6 के बदले 5 मिलने थे, तो 6 से डिवाइड करिए कितने आते हैं और फिर उनको 5 शेयर अलॉट कर दीजिए, तो मल्टीप्लाई बाई 5 कर देते, तो हमको क्या मिल जाता है, अलॉटेड। पर अलॉटेड ऑलरेडी गिवन है, तो हमने क्या कर लिया, six multiply, six divided by five multiply by six hundred, मतलब 1600, मतलब 1600 डिवाइड बाई 5 करिए, मल्टीप्लाई बाई 6 कर दीजिए। क्लियर है? तो आपका 1920 शेयर्स निकल के आ गए, इतने के लिए अप्लाई किया। अगर इन्होंने इतने शेयर्स के लिए अप्लाई किया तो पैसा भी, एप्लीकेशन पैसा भी तो इतने के शेयर के लिए दिया होगा। इज इट क्लियर? तो हमारा कैसे हो जाएगा, हमारा हम इनका निकालेंगे कि इन्होंने कितना इनको ड्यू था अलॉटमेंट का, चिटनिस को अलॉटमेंट का पैसा कितना देना था, ठीक, और फिर इन्होंने हमें कितना एक्सेस पैसा दे रखा है उतना एडजस्ट कर देंगे, रिमेनिंग से कहेंगे कितना अलॉटमेंट का पैसा इनका डिफ़ॉल्ट का है। यही तो भाई रूल है ना, अब ऐसा थोड़ी कह सकते हैं कि आपने अलॉटमेंट का पैसा नहीं दिया, इतने से आप ड्यू हैं, आपको आपको इतना पैसा देना था, आप इतने से डिफ़ॉल्ट कर गए। नहीं, इतने से कैसे डिफ़ॉल्ट कर दिए? एप्लीकेशन पे तो हमने एक्सेस पैसा दे के रखा था आपको, पहले वो एडजस्ट करिए, फिर बताइए कि हम कितने से डिफ़ॉल्ट कर रहे हैं, ठीक। तो हम कैसे करेंगे, पहले चेक करेंगे कि इनका अलॉटमेंट में ड्यू कितना होता है, ठीक है। तो अलॉटमेंट में ड्यू इनका था सिक्सटीन हंड्रेड शेयर्स इनको अलॉट किए गए और फाइव रुपीज़ अलॉटमेंट का पैसा मिलना चाहिए था। अब याद रखिए यहाँ पे हम फाइव से मल्टीप्लाई कर रहे हैं, क्यों? क्योंकि अलॉट इनका प्रीमियम का पैसा रिसीव नहीं हुआ है। जब प्रीमियम का पैसा रिसीव नहीं हुआ तो हर जगह प्रीमियम के पैसे को ट्रीट किया जाएगा, तो इसीलिए हम यहाँ फाइव रुपीज़ से करेंगे। तो sixteen hundred multiply by five करें कितना, एट थाउजेंड। अलॉटमेंट का एट थाउजेंड रुपीज़ इनको देना चाहिए था, पर इन्हों इनसे हमें एक्सेस रिसीव कितना हो गया है, नाइनटीन हंड्रेड ट्वेंटी। तो application amount applied for allotment जो एक्सेस है वो हम यहाँ पे एडजस्ट कर देंगे। तो उन्नीस सौ बीस शेयर में से सोलह सौ अलॉट किया गया, मतलब तीन सौ बीस एक्सेस शेयर्स इन्होंने उसका पैसा दे दिया था। तो मल्टीप्लाई बाई फोर करेंगे एप्लीकेशन अमाउंट के साथ तो ट्वेल्व एट्टी निकल के आएगा, जिसका आंसर हो जाएगा six thousand seven twenty. Actually allotment के नाम पे इनको छः हज़ार सात सौ बीस रुपये ही ड्यू है, बाकी का पैसा हमारा एडजस्टेड है, ठीक है। अब ये वन थाउजेंड टू एटी चाहे तो आप ऐसे निकालिए कि शेयर्स का रिमेनिंग भाई एक्सेस शेयर उन्होंने कितना दिया था, एक्सेस शेयर्स कितने के लिए अप्लाई किया था, उतना एप्लीकेशन में भी दिया होगा, तो three twenty multiply by four कर दीजिए। या फिर आप सीधे सीधे निकालिए कि ऐसे निकालिए कि application amount receive nineteen hundred twenty multiply by four, उन्नीस सौ बीस शेयर्स के लिए एप्लीकेशन में रिसीव हुई सेवन थाउजेंड सिक्स एटी की, फिर उनको अलॉट सिर्फ सिक्सटीन हंड्रेड शेयर हुआ तो सिक्सटीन हंड्रेड का मल्टीप्लाई बाई फोर एप्लीकेशन उतना ही एडजस्ट किया जाएगा, सिक्स थाउजेंड फोर हंड्रेड। रिमेनिंग जो बचा ट्वेल्व एटी, यही आएगा ट्वेल्व एटी, ये पैसा एडजस्ट होगा अलॉटमेंट के साथ, वही ट्वेल्व एटी हमने एडजस्टमेंट कर दिया है। तो चाहे आपको ये वाला समझ में आए, चाहे सीधे सीधे शेयर से माइनस करके कर लीजिए, जो भी आपके लिए ईजी पड़े, पर इस तरह से आपका ये निकल के आता है कि कितना डिफ़ॉल्ट किए हैं, एक्चुअली डिफ़ॉल्ट कितने किए हैं। तो एक बार एंट्री वापस से देखिए, bank account debit one six one two eighty है ना, एक्चुअली इतना डिफ़ॉल्ट किए तो उसको लेस कर देंगे वन सिक्सटी एट से, तो one sixty one two eighty हमारा इतना एक्चुअली पैसा आया। कॉल्स इन एरियर बकाया कितना था सिक्स थाउजेंड सेवन ट्वेंटी, कैसे निकला वो मैं अभी दिखा दिया आपको कि चिटनिस का आठ हज़ार में से बारह अस्सी एडजस्ट कर दिया गया एप्लीकेशन का पैसा, तो सिक्स थाउजेंड सेवन ट्वेंटी बच गया, ठीक। और इक्विटी शेयर अलॉटमेंट अकाउंट में कितना जाएगा one lakh sixty eight thousand, clear है। अब यहाँ तक हमारा अलॉटमेंट का काम खत्म हो गया, ठीक है। अलॉटमेंट हो गया हमारा, ड्यू भी हो गया, रिसीव भी हो गया, एप्लीकेशन भी हो गया, सब कुछ हो गया, जो रिजेक्ट करना था वो भी हो गया, प्रोरेटा का अलॉटमेंट भी हो गया। अब हमारा आएगा कॉल ड्यू करने की बात, ठीक है। तो सबसे पहले हम कॉल को ड्यू करेंगे, तो equity shares call account debit to equity share capital account, जितने से कॉल है, तीन रुपये की कॉल थी तो forty thousand multiply by three, one lakh twenty thousand से हमारी कॉल ड्यू हो जाएगी, ठीक है। अब बात आई रिसीविंग की। जब बात रिसीविंग की आती है वहीं पे प्रॉब्लम आएगी। अब कैसे प्रॉब्लम आएगी, आपको पैसा एक्चुअली क्या वन ट्वेंटी रिसीव हो गया? नहीं, ना तो चिटनिस ने दिया और ना ही जगदले ने दिया। जगदले ने दो हज़ार शेयर लेके रखा था और उन्होंने कॉल ही मनी नहीं दिए, बाकी अलॉटमेंट वगैरह सब दिया था, तो जगदले ने भी नहीं दिया। तो जब आपको कॉल का पैसा रिसीव होगा तो चिटनिस का भी नहीं रिसीव होगा और जगदले का भी रिसीव नहीं होगा। तो फिर हम एंट्री कैसे करेंगे? बैंक अकाउंट डेबिट कैसे, फोर्टी थाउजेंड शेयर्स थे जिसमें से थर्टी सिक्स हंड्रेड शेयर्स के पैसे नहीं आने वाले, सिक्सटीन हंड्रेड आपके चिटनिस के और टू थाउजेंड आपके जगदले के, तो थर्टी सिक्स हंड्रेड हो गया। तो आपको रिमेनिंग कितने शेयर्स हैं, थर्टी सिक्स थाउजेंड फोर हंड्रेड, इतने ही शेयर्स के पैसे आएंगे, कॉल आएंगे। तो मल्टीप्लाई बाई थ्री कर दिया तो one lakh nine thousand two hundred इतने ही कॉल के पैसे रिसीव हुए, क्योंकि डिफॉल्ट तो यही दो शेयर होल्डर के हैं, बाकी लोग तो पैसे दिए ही होंगे। तो बाकी कितने शेयर्स हो गए, छत्तीस हज़ार चार सौ, और तीन रुपये के हिसाब से कॉल का पैसा आपने मांगा था तो उतने पैसे आ गए होंगे। तो बैंक अकाउंट डेबिट तो one lakh nine thousand two hundred, ठीक है। अब बकाया कितना है, कॉल्स इन एरियर्स कितना है, तो थर्टी सिक्स हंड्रेड पूरा का पूरा कॉल्स इन एरियर्स है, है ना। अब देखिए थर्टी सिक्स हंड्रेड में आप किससे मल्टीप्लाई कर दिए, थ्री से मल्टीप्लाई कर दिए। क्यों? क्योंकि कॉल्स का पैसा नहीं आया। आप कॉल्स की ट्रीटमेंट कर रहे हैं, कॉल्स के लिए कर रहे हैं, तो कॉल किसका किसका बकाया है, सोलह सौ उनका चिटनिस का भी कॉल बकाया है और टू थाउजेंड जगदले का भी कॉल बकाया है। तो थर्टी सिक्स हंड्रेड पे थ्री रुपीज़ के हिसाब से कॉल बकाया है, तो टेन थाउजेंड एट हंड्रेड का आपका एरियर आया। तो इक्विटी शेयर अलॉटमेंट में कितना दिख गया, one lakh twenty thousand. Is it clear? अब हमारी सबसे लास्ट एंट्री पास होगी, that is our forfeiture entry, ठीक है। अब हम शेयर्स को फॉरफिट करेंगे। फॉरफीचर की एंट्री आपको याद होगा, हम पहले करते हैं कि शेयर कैपिटल अकाउंट को डेबिट कर देते हैं, कितने वैल्यू से, कॉल्ड अप वैल्यू से, ठीक। फिर अगर प्रीमियम का पैसा रिसीव नहीं हुआ तो प्रीमियम को भी डेबिट करते हैं, कितने से, प्रीमियम के पैसे से। फिर हम क्रेडिट करते हैं शेयर फॉरफीचर अकाउंट को, जितना पैसा हमको रिसीव हो गया है फॉरफिटेड शेयर्स से, उससे। और फिर हम करते हैं जो पैसा रिसीव नहीं हुआ है टू कॉल्स इन एरियर करके, ठीक, वही एंट्री हम यहाँ पास कर देंगे। देखिए equity share capital account debit कितने से, thirty six hundred multiply by ten, कितना पैसा कॉल किया गया था। इक्विटी शेयर कैपिटल अकाउंट में क्या कहते हैं, जितना पैसा कॉल किया गया था। तो फॉरफिटेड शेयर्स की तो यहाँ पे कहानी होगी क्योंकि ये फॉरफिटेड शेयर्स की एंट्री है। तो two thousand plus sixteen hundred, thirty six hundred shares पे पूरे के पूरे दस रुपये कॉल कर लिए गए थे, मतलब thirty six thousand rupees call किए गए थे, ठीक। प्रीमियम का पैसा किसका नहीं आया है, जगदले का तो प्रीमियम आ गया है, सिर्फ कॉल नहीं दिए हैं, तो प्रीमियम का पैसा किसका नहीं आया है, चिटनिस का नहीं आया। तो sixteen hundred shares multiply by two करेंगे, थर्टी टू हंड्रेड हमारा सिक्योरिटी प्रीमियम रिजर्व अकाउंट में डेबिट कर दिया, क्योंकि ये पैसा हमें रिसीव नहीं हुआ। अब share forfeiture account, share forfeiture account का मतलब क्या हो गया, शेयर फॉरफीचर का मतलब कितना पैसा इन फॉरफिटेड शेयर से रिसीव हो गया है, ठीक है। तो अगर आप देखो कि फॉरफिटेड शेयर्स में से चिटनिस से हमें कितना पैसा रिसीव हुआ था, सिर्फ एप्लीकेशन का पैसा रिसीव हुआ था, और एप्लीकेशन में उन्होंने कितने का दिया था, उन्नीस बीस शेयर, मतलब एक one thousand nine twenty shares के लिए अप्लाई किया था, तो one thousand nine hundred twenty multiply by four, इतने पैसे हमको चिटनिस से रिसीव हो गए थे। और जगदले से कितना रिसीव हुआ, जगदले से एप्लीकेशन का भी पैसा रिसीव हुआ था और हमें कितना अलॉटमेंट का भी पैसा रिसीव हुआ है, ठीक है। तो अब अलॉटमेंट का पैसा रिसीव हो गया तो हम इनका जो है ये नहीं करेंगे कि कितने के लिए अप्लाई किया था, क्योंकि जो भी एक्स्ट्रा अप्लाई किया होगा वो अलॉटमेंट के पैसे के साथ एडजस्ट हो गया होगा, और अलॉटमेंट का पैसा इन्होंने दे दिया तो हमें कुछ करने की ज़रूरत ही नहीं है। तो सीधा सीधा इनका पैसा कितना रिसीव हुआ होगा। अब चूंकि अलॉटमेंट का पैसा रिसीव हो गया, प्रीमियम का पैसा रिसीव हो चुका है, तो हम प्रीमियम को कुछ मानेंगे ही नहीं। तो चार रुपये एप्लीकेशन का और तीन रुपये शेयर कैपिटल मतलब अलॉटमेंट का, ये फोर प्लस थ्री, इनसे सिर्फ हमें सेवन रुपीज़ रिसीव हुए होंगे जगदले से टू थाउजेंड शेयर्स के लिए, यही टोटल पैसा हमें इनसे रिसीव हुआ होगा, ये हम यहाँ पे ऐड करके लिख देंगे, ठीक। और बकाया कितना होगा, तो अलॉटमेंट का जितना चिटनिस का ड्यू होगा और कॉल का पैसा जितना ड्यू होगा और जगदले का कॉल का जितना ड्यू होगा, सबको ऐड कर लेंगे तो हमारा कॉल इन एरियर आ जाएगा। तो इसकी कैलकुलेशन एक बार देख लेते हैं, ठीक है। एंट्री तो क्लियर हो गई, अब कैलकुलेशन देख लेते हैं। पहले शेयर forfeiture अकाउंट में कितना जाएगा, मतलब टोटल अमाउंट कितना फॉरफिटेड शेयर से रिसीव हुई है। तो चिटनिस से हमें कितना रिसीव हुआ, nineteen twenty multiply by four, seven thousand six eighty rupees receive हो गई चिटनिस से। और जगदले से जब बात करते हैं तो कितना रिसीव हुआ, जगदले से एप्लीकेशन का फोर रुपीज़ और अलॉटमेंट के three rupees, seven rupees. Allotment का सिर्फ थ्री क्यों ले रहे हैं, अलॉटमेंट का तो फाइव रुपीज़ था, दो रुपये का प्रीमियम नहीं ले रहे क्योंकि यही तो कहानी है कि अगर शेयर को फॉरफिट कंपनी करती है और उसे अलॉटमेंट का पैसा रिसीव हो गया है तो वो ऐसा ट्रीटमेंट करेगी जैसे प्रीमियम कुछ था ही नहीं, प्रीमियम पे कभी इशू ही नहीं हुआ था। तो वो देखिए उनको कितना मानेगी, रिसीविंग प्रीमियम का अमाउंट हुआ है ऐसा बोलेगी नहीं, ऐसा ट्रीट कर रही है कंपनी कि प्रीमियम पे इशू ही नहीं हुआ था, सिर्फ अलॉटमेंट का पैसा और एप्लीकेशन का पैसा ही हमें रिसीव हुआ है। तो अमाउंट रिसीव फ्रॉम जगदले क्या माना गया, four plus three seven rupees receive माना गया। यही बात कही जा रही है कि जब प्रीमियम का पैसा रिसीव हो जाता है तो कंपनी उसका ट्रीटमेंट ही नहीं करती, उसको ऐसा मानती ही नहीं कि वो रिसीव हुआ है। क्लियर है? तो जब भी receiving share forfeiture account में इस तरह का जाता है तो यहाँ पे ध्यान रखना होगा कि हमें कौन सा अमाउंट यहाँ पे लिखना होगा। क्लियर है? तो amount receive from Jagdale four plus three seven rupees, कितने शेयर्स के लिए, टू थाउजेंड शेयर्स के लिए, तो फोर्टीन थाउजेंड। टोटल कितना आ गया, twenty one thousand six eighty हमें रिसीव हुए हैं चिटनिस और जगदले से, जिनके शेयर फॉरफिट किए जा रहे हैं। जितने शेयर फॉरफिट किए जा रहे हैं उन्हीं की रिसीविंग अमाउंट forfeiture अकाउंट में जाती है। तो twenty one thousand six eighty हमें रिसीव हुए हैं। याद रखिएगा जगदले का हम एप्लीकेशन वाला कैलकुलेशन क्यों नहीं कर रहे हैं कि अप्लाई कितने से किया था, इसलिए नहीं कर रहे हैं कि चाहे जितने से भी अप्लाई किया हो, जितना भी एक्सेस उसने एप्लीकेशन पे पैसा दिया था वो पैसा अलॉटमेंट में एडजस्ट हो गया होगा, और जब अलॉटमेंट का पैसा रिसीव हो चुका है सात रुपया तो हमें क्या ही करना है। तो सीधा सीधा हम बता देते कि दो हज़ार शेयर्स थे उस पर उनको पैसा रिसीव हो गया है। भाई अल्टीमेटली अलॉटमेंट पे उनको दो two thousand multiply by three six thousand ही तो देना था, तो जितना एप्लीकेशन पे एक्सेस दिया होगा सिक्स थाउजेंड में से उतना डिडक्ट हो गया होगा और रिमेनिंग उनसे मांगा गया होगा, पर सिक्स थाउजेंड पूरा तो ले लिया गया होगा ना, कुछ एडजस्टेड और कुछ मांग की। तो जब उन्होंने पैसा दे दिया तो फिर हमें कोई कैलकुलेशन नहीं करनी कि एप्लीके अप्लाई कितने का किया था, अलॉट कितना हुआ, सीधा सीधा जो रिसीव हो गया उसकी कहानी खत्म, ठीक है। कॉल नहीं रिसीव हुई तो कॉल में तो एडजस्ट हो नहीं, अगर कॉल में एडजस्ट हो रहा होता तो फिर हम कैलकुलेशन करते। अगर फर्स्ट कॉल या इस फाइनल कॉल में भी कुछ पैसा एप्लीकेशन का एडजस्ट कर रही होती कंपनी तो हमें कैलकुलेशन करनी पड़ती, फिर हम देखते कि एक्चुअली इनको कॉल से कितना पैसा रिसीव हुआ, कितने से डिफ़ॉल्ट कर रहे हैं, तब फिर कैलकुलेशन हमारी आती। Is it clear? तो यहाँ पे अलॉटमेंट में ही एडजस्ट हो गया था पूरा एक्सेस पैसा, इसीलिए कॉल के साथ कोई ट्रीटमेंट हम नहीं कर रहे हैं। तो शेयर forfeiture अकाउंट में twenty one thousand six eighty rupees जाएंगे, ठीक। प्रीमियम का अमाउंट जगदले का हम इसलिए नहीं लिख रहे हैं क्योंकि हमें प्रीमियम का अमाउंट रिसीव हो गया है, मतलब कंपनी को, जब कंपनी को रिसीव हो जाता तो उसको मानती कि हमने इशू ही नहीं किया था प्रीमियम पे, बिल्कुल कोई ट्रीटमेंट नहीं करेगी। रिसीव नहीं हुआ तो हर जगह दिखाएगी, रिसीव हो गया तो कहीं नहीं दिखाएगी। Is it clear?
अब नेक्स्ट हमारा था बकाया। बकाया कितना है, मतलब कॉल्स इन एरियर अकाउंट में कितना पैसा जाएगा, तो कितना बकाया रह गया है। तो चिटनिस का देखा जाए तो चिटनिस का अलॉटमेंट का पैसा बकाया रह गया है कितना, सिक्स थाउजेंड सेवन ट्वेंटी। कैसे निकला था, हमने लास्ट कैलकुलेशन में देखा हुआ है कि टोटल अलॉटमेंट पे आठ हज़ार ड्यू थे, sixteen hundred multiply by five, क्योंकि इनसे प्रीमियम रिसीव नहीं हुआ तो हमको पाँच रुपये लेके चलने पड़ेंगे। तो फाइव रुपीज़ अलॉटमेंट के इनसे मांगे गए थे, एट थाउजेंड होता है, जिसमें से प्रीमियम पे उन्होंने एक्सेस थ्री फोर्टी शेयर्स का पैसा दिया था फोर रुपीज़ के हिसाब से, तो वो one twenty one thousand two eighty excess दे दिया था, वो एडजस्ट कर दिया गया, तो सिक्स थाउजेंड सेवन ट्वेंटी से ये ड्यू है अलॉटमेंट का। और कॉल भी इन्होंने नहीं दी है, तो sixteen hundred multiply by three, four thousand eight hundred ये कॉल का पैसा हो गया। तो टोटल इनसे ग्यारह हज़ार पाँच सौ बीस का ड्यू है, किससे, चिटनिस से। वहीं जगदले से सिर्फ उन्होंने कॉल का पैसा नहीं दिया, तो two thousand multiply by three, six thousand, तो सेवनटीन थाउजेंड फाइव ट्वेंटी क्या हो गया, ड्यू हो गया। क्लियर है? तो एंट्री हमारी जो हुई थी कैसे हुई थी याद करिए, equity share capital account debit कर देंगे कॉल्ड अप वैल्यू से, तो कॉल्ड अप वैल्यू कितनी थी, छत्तीस सौ शेयर फॉरफिट हो रहे हैं, मल्टीप्लाई बाई टेन, छत्तीस हज़ार से, तो equity share capital account debit thirty six thousand से हो गया। सिक्योरिटी प्रीमियम का पैसा नहीं मिला था चिटनिस का, तो sixteen hundred multiply by two, thirty two hundred से वो हो गया। फिर शेयर फॉरफिचर अकाउंट में कितना पैसा रिसीव हो गया, तो ट्वेंटी वन थाउजेंड सिक्स एटी पैसा रिसीव हो गया है, वो हमने दिखा दिया। कॉल्स इन एरियर में कितना पैसा बकाया है, तो बकाया हमारा सेवनटीन थाउजेंड फाइव ट्वेंटी है, तो to calls in arrear seventeen thousand five twenty. So I hope आपको क्लियर हुआ होगा किस तरह से एंट्री हो रही है और हर एक एंट्री का मतलब क्या है। Is it clear? So wish you all the best. Thank you so much.